नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel Eagle Ayurveda पर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं अशोकारिष्ट के बारे में। तो दोस्तों, आप बने रहे वीडियो पर, आपको इस सिरप के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, अशोकारिष्ट को विथानिया सोमनीफेरा के नाम से भी जाना जाता है। यह एक आयुर्वेदिक दवा है जिसका उपयोग व्यापक रूप से कई स्त्री रोगों और मासिक धर्म की समस्या के इलाज में किया जाता है। इसमें लगभग पाँच से दस प्रतिशत एल्कोहल होती है, जो इसका एक्टिव कंपाउंड है। अशोकारिष्ट मुख्य रूप से ओवेरी के रोगों और गर्भाशय के विकारों में फायदा करता है। दोस्तों, यह सिरप को लेने से मासिक धर्म के समय के होने वाले दर्द को कम करने में मदद करता है। दोस्तों, आपको बता दें कि यह महिला प्रजनन प्रणाली पर केंद्रित है। अशोकारिष्ट ओवेरी के रोगों और गर्भाशय के विकारों में फायदा करता है। यह शरीर में हार्मोन के स्तर को संतुलित करता है। श्रोणी की सूजन संबंधी बीमारियों का प्रबंधन करने में मदद करता है। इसमें मौजूद जड़ी बूटी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रभाव पैदा करती है, जो गर्भाशय, अंडाशय और प्रजनन अंगों को नुकसान से बचाने में मदद करती है। दर्दनाक पीरियड्स में अशोकारिष्ट सिरप बहुत ही लाभकारी साबित होता है। पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द को खत्म करता है। दोस्तों, अशोकारिष्ट स्वास्थ्य की स्थिति को सुधारने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसके अवयव में आवश्यक तत्व होते हैं जो आपको सकारात्मक स्वास्थ्य प्राप्त करने में मदद करते हैं। दोस्तों, सौ प्रतिशत आयुर्वेदिक फार्मूला की अच्छाई महिलाओं में सहन शक्ति के स्तर को उत्तेजित करती है। दोस्तों, यह सिरप पाचन तंत्र को बेहतर बनाती है और भूख की कमी से लड़ने में योगदान करती है। दोस्तों, आप इस सिरप का उपयोग भोजन के बाद पानी के साथ 10-10 एम एल सुबह शाम उपयोग करने से आपको इस सिरप से भरपूर लाभ मिलेगा। और अधिक जानकारी के लिए आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। मधुमेह के रोगियों को यह सिरप लेने की सलाह नहीं दी जाती है। दोस्तों, इस सिरप को गलत तरीके से सेवन किया जाए तो पीरियड्स में लंबे समय तक देरी हो सकती है। गर्भावस्था के दौरान इस सिरप को नहीं लेना चाहिए। स्तनपान कराने के दौरान इस सिरप का उपयोग कम करना चाहिए। अनुचित मात्रा में अशोकारिष्ट का सेवन करने से उल्टी या मतली हो सकती है। दोस्तों, यह सिरप केवल महिलाओं के लिए ही बनाई गई है। दोस्तों, आपको इस सिरप से भरपूर लाभ मिलेगा। आप इस सिरप का उपयोग करें। यह सिरप आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर्स पर उपलब्ध हो जाएगा। दोस्तों, वीडियो में बताई गई जानकारी आपको थोड़ा भी अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें।